एक छोटे से गाँव में इमली नाम की बहू और एक उसकी सास विमला रहा करती थी। इमली बहुत ही खुश थी क्योंकि उसे लगता था कि वो अपने पति वीर के घर जाकर अपने नए नए परिवार से मिलेगी। लेकिन इमली के ससुराल आने पर सेम उसका उल्टा वहाँ पर हो जाता है। इमली के घर के सारे काम अच्छे करने पर भी विमला उसे हमेशा फटकार लगाती थी क्योंकि इमली गरीब खानदान से थी, इसलिए वो विमला को पसंद नहीं थी। विमला हमेशा से ही वीर की शादी अपनी हैसियत वाली लड़की से कराना चाहती थी। एक दिन विमला प्लान बनाती है और वो कहती है, अरे, ये लड़की ने तो मेरे घर की शान पूरा डुबा कर रख दी है, मैं तो इससे बहुत परेशान हूँ। ऐसा करती हूँ, पानी में नशे वाली दवाई देकर इसे पिला देती हूँ और उसके बाद मैं इसको रात को रेलवे लाइन पे सुला दूँगी। दूसरे दिन ही विमला वीर और इमली के रूम में आती है और बड़े ही शांत तरीके से इमली से कहती है, इमली बेटा, ये लो, पानी पी लो, रात को नींद खुलने पर जरूरत पड़ती है। फिर इमली को अचानक विमला पर शक होता है कि आज तक माँ जी ने तो उसके साथ ऐसा बर्ताव नहीं किया, आज क्या बात है। जिसके बाद इमली विमला के प्लान को जानने के लिए वीर को बताती है, जिसपे वीर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता। जिसके बाद इमली अपनी सास को पकड़ने के लिए झूठा नाटक करती है। जिसके बाद देर रात को विमला इमली के कमरे में आती है और वो देखती है कि इमली ने तो पानी तो पी लिया है और वो बेहोश हो गई है। विमला चुपके से वीर को बिना मालूम पड़े रेलवे लाइन पे सुला देती है। इमली जो कि झूठा नाटक कर रही थी विमला को रंगे हाथों पकड़ने के लिए, इधर वीर भी अपनी माँ की सारी करतूत चुपके से देख रहा होता है। तभी वीर इमली को रेलवे पटरी पर पड़ा हुआ देखकर दौड़ते हुए जाता है और इमली को उठा लेता है। जिसके बाद वीर को इमली पर हमेशा के लिए विश्वास हो जाता है। फिर वो अपनी माँ को छोड़कर हमेशा के लिए चला जाता है।